जैसा कि फ़ोटो में दिखाया गया है कि हमको रोल स्पीड निकालना है। रोल स्पीड बोले तो इसका स्पीड निकालना है। जब मोटर का RPM 750 होगा, मतलब एक मिनट में 750 बार जब मोटर घूमेगा और उनका जो पुल्ली होगा 140 का, इसके साथ जो पुल्ली लगा होगा 140 का होगा, तो ये कितनी की स्पीड से घूमेगा, इस चीज़ को निकालना। कहने का मतलब है कि 750 RPM पे एक मोटर घूम रहा है जिस पे 140 का पुली लगाया गया है और वो कनेक्ट है गियर बॉक्स से, जिसका रेशियो ए वन इस टू वन है। अरे <clears throat> एक वन इस टू वन रेशियो और पुली का जो डाया है 490 है। तो पहले इसको हम समझ लेते हैं। जब 750 RPM से घूम रहा है तब एक मिनट में 750 बार घूमेगा ये, 140 का इस पर लगा हुआ है और रेशियो जो होता है वन इस टू वन दिया है। तो गियर बॉक्स का रेशियो वन इस टू वन का मतलब है कि जितना स्पीड से यहाँ घूमेगा उतना स्पीड से यहाँ पे भी घुमाएगा वो। अगर फाइव इस टू वन रहता तो मतलब यहाँ अगर पाँच चक्कर लगाएगा तो यहाँ पे एक ही चक्कर लगाएगा, लेकिन gear ratio one is to one का रहा है, इसका मतलब है कि यहाँ पे एक होगा तो यहाँ भी एक ही होगा। और इसका पुली का जो डाया है वो 490 है। तो इस चीज़ को हम समझ गए। जब इस चीज़ को इससे इसको निकालेंगे, जब ये निकल जाएगा तो आगे इसको हम बढ़ाएंगे और आगे करेंगे। तो रोल का स्पीड, रोल का स्पीड निकालने से पहले हमको गियर बॉक्स का स्पीड निकालना होगा, क्योंकि गियर बॉक्स से ही हमारा रोल कनेक्ट है। तो रोल गियर बॉक्स का स्पीड निकालने के लिए फार्मूला होता है। वो फार्मूला क्या है कि मोटर का RPM जो होगा उसको मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, मोटर के साथ जो पुली कनेक्ट है उससे, बराबर होगा किसका, मोटर गियर बॉक्स में जो पुली लगा है उसका मल्टीप्लाई करेंगे गियर बॉक्स के स्पीड से, तब वहाँ से हमारा क्या मिल जाएगा, गियर बॉक्स का स्पीड निकल जाएगा। चलिए हम दिखाते हैं करके। मोटर का RPM को हम मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, मोटर के पुली के डाया से, बराबर कर दिए किससे, गियर बॉक्स का RPM को मल्टीप्लाई कर दिए गियर बॉक्स के पुली डाया से। मान लें कि हमारा मोटर का RPM एन वन है और मोटर का जो पुली डाया है वो डी वन है, जैसे कि हम ऊपर में दिखा भी दिए हैं कि एन वन इसका RPM का है और डी वन इसका क्या है, पुली डाया मोटर का, बराबर होगा किसका, एन टू जो है वो है गियर बॉक्स का RPM और डी टू जो है वो गियर बॉक्स में जो पुली लगा है उसका डाया है। तो ये चीज़ हो गया। अगर बाय चांस हमारे पास कभी हमको एन वन निकालने को बोल दिया जाए, बाकी सारा कुछ दिया है, जैसे हमारा पुल्ली डाया दिया है, पुल्ली का RPM दिया है, उसके बाद मोटर का जो RPM है वो दिया है, और हमको बोलेगा कि मोटर का स्पीड क्या होगा, उस टाइम हम क्या करेंगे, इस फार्मूला को लगाएंगे। उसी तरह अगर हमको मतलब मोटर का RPM दे दिया गया है और गियर बॉक्स का पुल्ली का भी RPM दे दिया है, पुल्ली का डाया दे दिया और बोलेगा कि हमारा मोटर का डाया, मोटर में जो पुल्ली लगेगा उसका डाया क्या होगा, उस समय ये फार्मूला यूज़ करेंगे। अगर उसी तरह अगर हमको पुल्ली का डाया गियर बॉक्स में जो लगेगा उसका निकालना है और हमारा मोटर का RPM दिया है, मोटर का पुल्ली का जो डाया है वो दिया है और हमारा गियर बॉक्स कितना स्पीड से घूमेगा वो भी दिया है, तो उस समय ये फार्मूला लगाएंगे। लेकिन अभी हमको गियर बॉक्स का स्पीड निकालना है जिसमें सारा कुछ दिया है। क्या क्या दिया है, मोटर का RPM दिया है एन वन जो सात सौ पचास है, उसी तरह हमारा डी वन दिया है जो मोटर में पुली लगा है वो दिया है, तो डी वन एक सौ चालीस दिया है, और डी टू जो है हमारा चार सौ नब्बे पुली का मतलब गियर बॉक्स में जो पुली लगा है उसका साइज दिया है। तो उस चीज़ को हम लिख देंगे सात सौ पचास गुने एक सौ चालीस डिवाइडेड बाई चार सौ नब्बे, तो हमारा लगभग दो सौ चौदह RPM आता है, जो हमारा गियर बॉक्स का स्पीड बताएगा जब हमारा मोटर 750 RPM से घूम रहा है और उसमें जो पुली लगा है 140 का लगा है, 750 RPM से घूम रहा है और 140 का पुली लगा है, तो गियर बॉक्स घूमेगा कितना, 214 RPM से, जब उसमें पुली का साइज लगभग 490 होगा। मतलब 490 का अगर हम पुली लगाएंगे तो जो मोटर 750 पे घूम रहा है वो हमारा कितना पे घूमेगा, लगभग 214 पे। कितना का डिफरेंस कर दे रहा है, बहुत का डिफरेंस कर दे रहा है। यानी 750 में घूमने वाला को वो 214 पे घुमा रहा है, जब उसका पुली साइज कितना लगा है, 490 लगा है गियर बॉक्स में। हम जानते हैं कि जब मोटर से कनेक्ट है क्या, गियर बॉक्स, और गियर बॉक्स से कनेक्ट है हमारा क्या, रोल, तो हमारा जितना स्पीड से ये घूमेगा वो पुली इसको कम करके दो सौ चौदह कर दिया। अब ये कनेक्ट है इससे और रेशियो भी दिया है लगभग वन इस टू वन, मैंने जितना स्पीड से ये घूमेगा उतना स्पीड से ये घूमेगा। तो हमारा कहने का मतलब ये है कि 750 से घूमने वाला मोटर दो सौ चौदह पे घुमा दिया गियर बॉक्स को। अब गियर बॉक्स दो सौ चौदह पे अगर यहाँ पे घूम रहा है तो यहाँ पे भी दो सौ चौदह पे ही घूमेगा, क्योंकि गियर बॉक्स का जो रेशियो है वन इस टू वन है। वन इस टू वन का कहने का मतलब है कि एक चक्कर ये लगाएगा तो एक चक्कर ये भी लगाएगा, दस चक्कर ये लगाएगा तो दस चक्कर ये ही लगाएगा। अगर गियर बॉक्स का रेशियो अगर दो टू इस टू वन रहता तो दो चक्कर ये लगाता तो एक ही चक्कर ये लगाता, अगर थ्री इस टू वन रहता तो तीन चक्कर ये लगाता तो ये एक ही चक्कर लगाता, चार फोर इस टू वन रहता तो यहाँ चार चक्कर ये लगाता तो ये एक चक्कर लगाता। गियर रेशियो का मतलब ये है कि जितना दिया है उतने की ही रफ्तार से इधर भी घूमेगा। तो वन इस टू वन का मतलब है कि एक चक्कर इधर लगेगा तो एक चक्कर इधर लगेगा। तो वही हम लिखे हैं कि इनपुट RPM मतलब यहाँ का जो RPM होगा, यहाँ का जो RPM होगा वो यहाँ का भी RPM होगा, मतलब दो सौ चौदह से ये भी रोल घूमेगा। लेकिन हमको इसका फेक निकालना है। फेक निकालना है यानी वेलोसिटी यानी स्पीड, रोल का स्पीड क्या होगा। तो इसका जो फॉर्मूला होता है पाई डी एन, इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है pi D N by sixty into thousand metre per second. इस चीज़ को याद रखिए। पाई बोले तो पाई बोले तो पाई का वैल्यू होता है थ्री पॉइंट वन फोर, और डी बोले तो इसका डाया, डी बोले तो रोल का डाया, तो रोल का डाया, एन बोले तो कितना स्पीड से घूम रहा है, तो हम अभी निकाले कि दो सौ चौदह से घूमेगा, और सिक्सटी इंटू थाउजेंड इसलिए लिखें ताकि ये मीटर पर सेकेंड में दे। अगर इसको नहीं लिखते तो किलोमीटर में देता, पर घंटा में देता, जब जो भी है मीटर पर सेकंड में देगा। ये यहाँ पे जो किलोमीटर पर मिनट देता वो मीटर पर सेकंड में देता, इसलिए सिक्सटी इंटू थाउजेंड। तो ये फॉर्मूला याद रखना है। तो पाई का वैल्यू हम थ्री पॉइंट वन फोर पता है हमको, अगर पाई नहीं लिखेंगे उस जगह पे थ्री पॉइंट वन फोर लिख सकते हैं। और डी, डी बोले तो रोल का डाया, रोल का डाया दो सौ सत्तर है, इस चीज़ को याद रखना है, दो सौ सत्तर है रोल का डाया। और एन बोले तो दो सौ चौदह से अभी हम निकाले जो gear ratio one is to one के चलते दो सौ चौदह आया, तो दो सौ चौदह लिख दिए, पाई डी एन, पाई का वैल्यू लिख दिए, डी का वैल्यू क्या है, रोल का डाया है, और एन का वैल्यू क्या लिखे, जो दो सौ चौदह से घूम रहा था वो, और साठ इंटू थाउजेंड जो है वो फॉर्मूला से वो लगभग आया three point zero two four metre per second, जो इसका फेक है। मतलब कहने का मतलब कोई भी माल अगर इधर से पास होगा, पिंच रोल ये है, पिंच रोल से अगर कोई भी माल पास होगा वो एक सेकेंड में तीन मीटर के लगभग में पास करेगा यहाँ से, जो फेक बताता है। बहुत लोगों का क्वेश्चन था कि सर फेक कैसे निकाला जाएगा, तो फेक निकालने का फॉर्मूला था pi D N by sixty into thousand. अगर आपको इसका डाया मालूम है, आपको अगर उसका स्पीड मालूम है तो इसको बैठाइए, आपको फेक मिल जाएगा कि कितना फेक से घूम रहा है। इसी तरह मान लीजिए कि आठ एम एम का सरिया बनाना है और उसका जो डाया है वो दो सौ साठ का, दो सौ साठ एम का मिल से पास हो रहा है, तो पाई का मान थ्री पॉइंट वन फाइव लिखेंगे और डी का मान हम जानते हैं कि डाया दो सौ साठ का है तो दो सौ साठ का लिखेंगे, और एन कितना की स्पीड से घूम रहा है उसका मोटर अगर पाँच सौ की स्पीड से घुमा रहा है, छः सौ का घुमा रहा है, एक हज़ार की स्पीड से घुमा रहा है, तो RPM को यहाँ पे डाल देंगे, निकाल देंगे, उससे आ जाएगा हमारा कितना फेक है, आठ एम एम का, दस एम एम का, बारह एम एम का। तो इस चीज़ से हम फेक निकाल सकते हैं ये फॉर्मूला से, और इस तरह से हमारा रोल का स्पीड निकल गया जो तीन पॉइंट जीरो टू फोर के फेक से माल को पास करेगा।